Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन topic पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष है और आज मैं आपको बताऊंगी माँ सरस्वती की पूजा विधि, जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार था। और चलिए, तो मुझे लगा ये वीडियो भी मैं शूट कर ही देती हूँ और आप लोगों को बता देती हूँ सरस्वती पूजा की विधि क्या है। तो इस दिन सर्वप्रथम आप जो है वो एक दिन पहले ही घर की साफ़ सफाई कर लीजिएगा। अगर कुछ आपको ऐसी विशेष साफ़ सफाई करनी तो आप वो कर लीजिएगा, मंदिर साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद स्नान करके आप मंदिर में आइएगा, पीले रंग का आसन बिछाइएगा, क्योंकि इस दिन वसंत ऋतु की शुरुआत होती है। पीला रंग विशेष महत्व रखते हैं, कहते हैं सूर्य देवता भी वसंतमय हो जाते हैं इस दिन से। तो आप पीले रंग का वस्त्र बिछाइएगा, पीले रंग के वस्त्रों को धारण करिएगा। एक चौकी पर सफ़ेद रंग का वस्त्र बिछा के पीले रंग के चावल से अष्टदल कमल की स्थापना अवश्य करिएगा। उसके बाद जब आप ये स्थापना कर लें, अष्टदल कमल बना दें, तो हमारी माँ सरस्वती जी को अगर विग्रह है तो विग्रह का पंचामृत से स्नान करवाइएगा। नहीं है, पुस्तक है तो आप पुस्तक पे छपी रहती है माँ सरस्वती, आप उनका पूजन कर सकते हैं। वो भी नहीं है, आप माँ सरस्वती जी की एक फ़ोटो भी ले सकते हैं। आप फ़ोटो लगा के माँ सरस्वती जी का आप जल ले लीजिएगा, उसमें आप थोड़ा सा दूर्वा से, से लगा के स्नान या पुष्प से भी, डायरेक्ट अंगूठे से इस तरीके से जल नहीं छिड़कते हैं, नखून का पानी देवी देवताओं को नहीं लगाते हैं। तो आप पुष्प के ज़रिए भी जल छिड़क के माँ सरस्वती जी का स्नान करवा के उन्हें वस्त्र पहनाइएगा। अगर आपके पास विग्रह है तो आप उनका श्रृंगार करिएगा, नहीं है तो फोटो पे ही आप जो है चुन्नी वगैरह चढ़ा के माँ का जो है वस्त्र धारण करिएगा, श्रृंगार करिएगा। उसके बाद माँ को जो है वो कुमकुम लगाइएगा, माँ को पीले और सफ़ेद रंग के पुष्पों की माला अर्पित करिएगा। और उसके बाद जब आप देवी सरस्वती जी का संपूर्ण पूजन कर लें, उन्हें कलावा अर्पित कर दीजिएगा। उसके बाद आप छोटे से कलश की स्थापना अवश्य करिएगा। फ्रेंड्स, बिना संकल्प के, बिना कलश के आपकी कोई भी पूजा हो, जैसे कि अगर जैसे कि आप, मैं आपको यही समझा दूँ छोटे से उसमें रूप में, अगर आपने गुरु दीक्षा नहीं ले रखी है, उसके बाद आप पूजन करते हैं, आपकी पूजा का कोई मतलब नहीं, बेअर्थ चली जाती है वो। बिना गुरु दीक्षा के आपकी पूजा जो है वो संपूर्ण नहीं होती है। उसी तरीके से अगर आपने पूजा कर ली और प्रदक्षिणा नहीं की, उसमें भी आपकी पूजा बेअर्थ हो जाती है। तो आप पूजा के कुछ नियम हैं, इनका विशेष पालन करिए। इसी तरीके से अगर आपने कलश स्थापना नहीं की, समस्त देवी देवताओं को एकत्रित नहीं किया, उन्हें साक्षी नहीं बनाया, तो फिर आपकी पूजा भी व्यर्थ चली जाती। तो जो हमारे पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं जो कर रहे हैं सरस्वती पूजा, उस ध्यान से सुने। तो आप फिर छोटे से कलश की स्थापना कर लीजिएगा। कलश पीतल का, मिट्टी का, तांबे का ले सकते हैं, चांदी का भी ले सकते हैं। प्लास्टिक और स्टील के कलश का प्रयोग ना करें। उस पर आप स्वास्तिक बनाइएगा। स्वास्तिक शुभता का चिन्ह होता है, स्वास्तिक को जो है बनाइएगा।
जल, गंगा जल, पान, सिपाड़ी, लौंग, इलायची, पुष्प, पान का पत्ता, कच्चा दूध, ये आप उस कलश में अवश्य डालिएगा। उसके बाद आप पांच पान के, आम के पत्ते लगा सकते हैं और पांच अशोक के पत्ते लगा सकते हैं। दोनों में से जो भी उपलब्ध हो जाए लगाइएगा। पत्तों को अच्छे से सजाइएगा। प्याली में भर के चावल रखिएगा। कोशिश करिएगा चावल को पीले रंग से रंग लीजिएगा। फूड कलर आता है, सारा चावल उसी से रंग लीजिएगा। अष्टदल कमल भी बन जाएगा और प्याली के लिए भी निकल आएगा। प्याली में भर के शुद्ध घी से एक दीपक को आप जलाइएगा। ये जो है कलश और दीपक आपकी पूजा का साक्षी होता है। उसके बाद आप माँ सरस्वती की पूजा का संकल्प लीजिएगा। आप सरस्वती स्तुति भी कर सकते हैं, माँ की आरती भी कर सकते हैं, माँ को भोग लगाइएगा। माँ को गुलगुले अति प्रिय होते हैं। गुलगुले क्या आप लोग पता नहीं समझ रहे हो कि नहीं, वो जैसे आटे में गुड़ का पानी डाल के ऐसे बनाते हैं ना, फिर गोल गोल पकौड़े की तरह बनाते हैं, उसमें मेवा वगैरह डालते हैं, वो गुलगुले बना के आप भोग अवश्य लगाइएगा। माँ को अति प्रिय होते हैं। खीर का भोग लगाइएगा, मिष्ठान चढ़ाइएगा, जो भी नैवेद्य आपके पास अर्पित है वो चढ़ाइएगा, नारियल भी माँ को अर्पित करिएगा। उसके बाद जो है आप जो भी आपकी पुस्तकें हैं उनका पूजन करिएगा। अगर आप पुस्तक पढ़ रहे हैं, ग्रंथ पढ़ रहे हैं, मैं किस प्रकार से करूँगी मैं दिखाऊंगी आपको। आपके पास ऐसे कि आपके पास गाने बजाने के यंत्र हैं, इंस्ट्रूमेंट हैं, तो आप उनका पूजन करिएगा। मतलब जो भी चीज़ आप माँ सरस्वती से जुड़ी प्रयोग करते हैं, आप उन समस्त चीज़ों का प्रयोग करिएगा, उनका विधिवत रूप से पूजन करिएगा, कुमकुम चंदन चावल चढ़ाइएगा, कलावा बांधिएगा। उसके बाद माँ सरस्वती से प्रार्थना करिएगा कि हे ज्ञान की देवी, आप हमें ज्ञान दें और इतना ज्ञान तो अवश्य दें कि हम अपने जीवन यापन जो है वो सुखी से कर सके, इतनी बुद्धि हमारे अंदर दे। और मैं तो ये कहूँगी जो हमारे बुद्धिजीवी भाई बहन हैं उनको भी माँ सरस्वती बुद्धि दें और थोड़ी सी बुद्धि मुझे भी दे दें <laughs> और हम सभी लोगों को जो है वो बुद्धि दें, कला दें, हर वो चीज़ दें जो जीवन जीने के लिए ज़रूरी है, मधुर वाणी दें। और उस दिन आप मधुर वाणी का प्रयोग करें, मधुर वाणी से माँ सरस्वती जी की आरती गाएं। आप आरती संग्रह पुस्तकें आती हैं, उसमें माँ सरस्वती की आरती आपको मिल जाएगी, माँ सरस्वती की आरती करें। उसके बाद आप जब पूजा अपना संपूर्ण कर लें, आरती रखें, आचमनी कर लें, उसके बाद आप प्रदक्षिणा कर लीजिए। प्रदक्षिणा क्या होती है? प्रदक्षिणा एक ही जगह पर खड़े होकर जब हम पूजा करते हैं तो गोल घूम जाते हैं, उसे प्रदक्षिणा कहते हैं। वो हर पूजा के अंत में हमें करनी ही चाहिए। आप माँ को धूप भी दिखा सकते हैं गोगल लोवान से करके, तो आप ये सब चीज़ें भी उन्हें दिखा सकते हो। उसके बाद आप जो है सबको भोग प्रसाद अर्पित कर सकते हैं। आप चाहें, ये प्रकट उत्सव है, उत्सव के रूप में हम लोग मनाते हैं, आप चाहें तो व्रत रह सकते हैं, वैसे आवश्यकता नहीं है। हाँ ये है कि जब तक आप पूजा नहीं कर लेते तब तक आप व्रत अवश्य रहिएगा। पूजा आप सुबह में करिएगा, शाम में करिएगा, जब भी आपको करना हो, क्योंकि बसंत पंचमी की जो तिथि है वो सुबह से लेकर शाम तक चलेगी, तो इस तिथि में आप कभी भी पूजा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मैं दोपहर से सुबह के समय में कर लेती हूँ कोशिश करके, क्योंकि देवी जी का स्नान कराना होता है, श्रृंगार कराना होता है, तो मैं पहले ही कर लेती हूँ।
आप लोग अपने सुविधा अनुसार कर ले, जैसे कि मैं कह रही हूँ कि सुबह में ही पूजा कर लेनी चाहिए, तो कोशिश करके आप सुबह में ही पूजा कर लें, क्योंकि फिर आपको खाना पीना खाना होगा तो उसके बाद आप खाना पीना खा सकते हैं। अपने जो भोग बनाइए बिना प्याज लहसुन का बनाइए, देवी जी को भी अर्पित करिए, खुद भी खाइए। और जो लड्डू बाबू है उन्हें भी जो है वाइट और पीले रंगों के वस्त्र धारण कराइए, क्योंकि इसके पहले मैंने <laughs> वीडियो में बताया कि हमारे श्री कृष्ण जी ने ही माँ सरस्वती जी का सर्वप्रथम पूजन किया था, तो ये अधिकार उनका है, उन्हें ही दीजिएगा। सर्वप्रथम हमारे श्री कृष्ण जी हमारी माँ सरस्वती जी की पूजा करें और अपने लड्डू बाबू को भी अच्छे से तैयार करिएगा। मैं कैसे करूँगी, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं ये वीडियो पूजा का आपके साथ शेयर करूँ तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं शेयर भी कर दूँगी। मैं मिलती हूँ आपसे विद अ न्यू वीडियो। सब लोगों की बसंत पंचमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। हमारे ज्ञान की देवी हम सबको ज्ञान दें, भक्ति दें, शक्ति दें और इतना ज्ञान दें कि हम अपने जीवन यापन कर सकें। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ विद अ न्यू वीडियो, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन भी कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ विद अ न्यू वीडियो, तब तक के लिए bye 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 bye.